हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के हिंदी के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न को देखेंगे, जहां से आपके बोर्ड के एग्जाम में 100% सवाल आते हैं। फ्रेंड्स, आज हम जो आपको सवाल करवाने वाले हैं, ये सवाल इतने इम्पोर्टेंट हैं कि आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है और 2024 में होने वाले बोर्ड एग्ज़ाम के लिए ये सभी सवाल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को अंत तक देखें, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में एक भी प्रश्न आपसे गलती न हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है, संचारी भावों की संख्या है। ये इतना इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स कि आपके पेपर में हमेशा सवाल बनता रहता है संचारी भावों से कि संचारी भावों की संख्या कितना है। तो फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन है 27, 29, 31, 33। तो फ्रेंड्स देखिए, इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा आपका डी होगा। संचारी भावों की जो संख्या है फ्रेंड्स टोटल कितने हैं, 33। इसको आप याद रखिएगा और एक प्रॉपर नोट बना लीजिए फ्रेंड्स। जितने भी आपको बहुविकल्पी प्रश्न करा रहे हैं उन सभी प्रश्नों को आप एक जगह लिख लीजिए। फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड्स, दूसरे नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका दूसरा नंबर का सवाल है कि किस रस को रसराज कहा जाता है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके इम्पोर्टेंट है, आपके रस से संबंधित आपके पेपर में प्रश्न जरूर आते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछा है किस रस को रसराज कहा जाता है। ऑप्शन है हास्य रस, श्रृंगार रस या वीर रस या शांत रस। तो फ्रेंड्स देखिए, जिस रसराज को हम कहते, रसराज किस रस को कहा जाता है तो उसे कहते हैं श्रृंगार रस। इसका सही जवाब कौन सा होगा, बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है तीसरे नंबर का, चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है। आपका ऑप्शन है उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार या कोई नहीं। फ्रेंड्स देखिए, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। देखिए तीसरा प्रश्न है कि चरण कमल बंधु हरिराई, इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा रूपक अलंकार। तो चरण कमल बंधु हरिराई में कौन सा अलंकार है फ्रेंड्स, तो रूपक अलंकार है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका चौथा नंबर का सवाल है, छंद को पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, छंद से संबंधित आपके बहुविकल्पी प्रश्न बनते हैं और यहाँ पे है कि छंद को पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है गति, यति, तुक या गण। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका यति। क्या कहा कहलाता है फ्रेंड्स? तो यति उसको कहते हैं कि छंद को पढ़ते समय आने वाले विराम को यति कहते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है पांचवा नंबर का, छंद में प्रयुक्त अक्षर को क्या कहा जाता है? उसे व्यंजन कहेंगे, चरण कहेंगे, मात्रा कहेंगे या वर्ण कहेंगे? तो फ्रेंड्स देखिए जो छंद होता है ना, छंद में प्रयुक्त होने वाले अक्षर को हम वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे वर्ण कहते हैं। इसका सही जवाब होगा डी। अब चलिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न देखते हैं, उपसर्ग। उपसर्ग होता है, ऑप्शन है शब्द होता है, धातु होता है, वर्ण होता है या शब्दांश होता है। देखिए फ्रेंड्स उपसर्ग का मतलब होता है किसी शब्द के प्रारंभ में यदि जुड़ता है तो उसे कहते हैं उपसर्ग, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे उपसर्ग होता है तो ये शब्द का एक अंश होता है, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? डी वाला ऑप्शन सही होगा। उपसर्ग कौन सा होता है? शब्दांश होता है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स आपका सातवां नंबर का सवाल है कि निष्कपट में उपसर्ग है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन है निस होगा या निस होगा या निस या निस। तो इसमें पूछा है फ्रेंड्स उपसर्ग। उपसर्ग का मतलब होता है किसी शब्द के प्रारंभ में जुड़ा होता है, तो इसके प्रारंभ में आपका निस जुड़ा होता है, इसको याद रखना पड़ता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे क्या जुड़ा है आपका निस, ये आधा सा रहता है। तो सातवां प्रश्न का सही जवाब होगा आपका सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। आप इसको मत लगा दीजिए, गलत होता है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? ये होगा सी वाला ऑप्शन। अब देखिए फ्रेंड्स आठवां नंबर का सवाल है, कृत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? तो देखिए फ्रेंड्स कृत किसके साथ? संज्ञा के साथ जुड़ते हैं, सर्वनाम के साथ, विशेषण के साथ या क्रिया के साथ। तो देखिए फ्रेंड्स जो कृत प्रत्यय है वो केवल व केवल किसके साथ जुड़ता है? तो क्रिया के साथ। इसका सही जवाब कौन सा होगा? डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, नौवां नंबर का, कि साहित्यिक में कौन सा प्रत्यय लगा है? प्रत्यय मतलब होता है किसी शब्द के अंत में कोई दूसरा अक्षर जुड़ा होता है तो क्या कहलाता है? प्रत्यय होता है। देखिए यहाँ साहित्यिक, जब इसका संधि विच्छेद करेंगे तो साहित्यिक लास्ट में क्या आ रहा है? इक। क्या आ रहा है फ्रेंड्स? इक। तो इसमें सही जवाब क्या होगा आपका? ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो प्रत्यय किसी शब्द के अंत में जुड़ता है, उपसर्ग जो होता है किसी शब्द के प्रारंभ में जुड़ता है, इसको याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दसवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, समास के कितने भेद हैं? देखिए फ्रेंड्स ये समास वाला जो होता है बहुविकल्पी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको समास से संबंधित प्रश्न हर साल पूछता है। इसको देखिए आप पढ़िएगा, समास के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन है पाँच होगा, तीन होगा, छः होगा या चार होगा। तो फ्रेंड्स के समास के जो भेद होते हैं कितने होते हैं? टोटल छः भेद होते हैं। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अब ग्यारहवां नंबर का सवाल है कि यथासंभव में कौन सा समास है? ठीक है, आपको बताना है यहाँ यथासंभव में कौन सा समास। ऑप्शन है अव्ययीभाव, कर्मधारय, तत्पुरुष या द्विगु। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको समास से संबंधित एक वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर देंगे, उसको देख के आप समास पूरा याद कर लीजिएगा और समझा दे भी, समझा भी देंगे आपको। देखिए यथासंभव में कौन सा समास होता है, इसका सही जवाब होगा ए, अव्ययीभाव समास है। अगला फ्रेंड्स बारहवां नंबर का आपका सवाल है कि चौमासा में समास है। ऑप्शन है द्वंद्व होता है, कर्मधारय होगा, द्विगु होगा या तत्पुरुष होगा। देखिए फ्रेंड्स ये चौमासा, चौमासा में क्या होता है कि आपका एक संख्या, यानी चौमासा मतलब होता है कि चार माह, चौ मतलब होता है चार, मासा मतलब महीना, यानी चार महीना, तो इसका मतलब होता है चौमासा मतलब चौथा महीना। अब यहाँ पे देखिए जब एक पहले वाला सब संख्या होता है, दूसरा वाला एक क्या होता है, संज्ञा होता है या सर्वनाम संज्ञा होता है, तो दोनों मिलकर क्या बनाते हैं आपके, एक द्विगु समास बनाते हैं। क्या बनाते हैं फ्रेंड्स, द्विगु समास। इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है हल्दी शब्द का तत्सम। आपको देखिए एक होता है तद्भव, एक होता है तत्सम। तत्सम का मतलब होता है संस्कृत में ज्यों का द्यों प्रयोग किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे हल्दी का पूछा है तो हल्दी का संस्कृत में क्या होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन ध्यान से पढ़िए फ्रेंड्स, एक हल्दी लिखा है, एक हरिद्रा लिखा है, एक हल्दिका लिखा है या हरद्रिका लिखा है। तो फ्रेंड्स देखिए हल्दी का आप याद रखिएगा, तो इसका बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। हल्दी का तत्सम क्या होता है, हरिद्रा होता है, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल है, देखिए प्रस्तर का तद्भव शब्द होगा। देखिए फिर प्रस्तर क्या होता है, एक तत्सम शब्द, क्या है, तत्सम है, ठीक है। इसका तद्भव, तद्भव का मतलब ये होता है कि जो संस्कृत का एक रूपांतरण होता है, दूसरे रूप में बना होता है। देखिए प्रस्तर का जो बोलचाल भाषा में जो प्रयोग करते हैं फ्रेंड्स, तो वो होता है तद्भव में। देखिए इसका ऑप्शन है पाथर होगा, या इसे पत्थर कहते हैं, या पत्थर कहते हैं, या फत्तर कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ प्रस्तर का तद्भव जो होगा हम जो प्रयोग करते हैं तो क्या करते हैं, पत्थर कहते हैं ना। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पत्थर। अब देखिए फ्रेंड्स आपका अगला नंबर का सवाल है पंद्रहवां का कि दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं, यानी दो वर्णों के मेल से क्या बनता है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन है संधि बनेगा, समास बनेगा, उपसर्ग बनेगा या प्रत्यय। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि दो वर्णों के मेल को क्या कहते हैं, तो संधि कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। आपका अगला नंबर का सवाल है सोलहवां नंबर का कि संधि कितने प्रकार के होते हैं। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, ऑप्शन पहले देख लेते हैं, तीन होते हैं, दो होते हैं, चार होते हैं या पाँच होते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे याद रखिएगा जो संधि होता है, संधि में तीन प्रकार होते हैं, तो वो होता है इसका सही जवाब ए वाला होगा। संधि के तीन प्रकार कौन कौन से हैं, तो आपका स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, ये तीनों संधि होते हैं, आप इसको याद रखिएगा। सोलहवां का सही जवाब क्या होगा आपका, ए वाला हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
सत्रहवां, इत्यादि का संधि विच्छेद आपको बताना है, ठीक है। ऑप्शन पहले ध्यान से पढ़िए, इति धन आदि, इति धन आदि, इत्य धन आदि या इत प्लस यादि। तो फ्रेंड्स देखिए संधि विच्छेद आप याद रखिएगा, इत्यादि का क्या होगा, ये इंपॉर्टेंट है संधि वाला, ये आपके पेपर में हमेशा पूछता रहता है। तो इत्यादि क्या होगा, इति धन आदि होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब अगला नंबर का देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे उसी प्रश्न को दोबारा लिख दिए थे। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अठारहवां नंबर का सवाल है, यद्यपि का संधि विच्छेद क्या होगा। आपको बताना है फ्रेंड्स, जो यद्यपि है उसका संधि विच्छेद क्या होगा। तो फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन पढ़िए, यदि धन अपि, यद प्लस अपि, यद प्लस अपि, कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए संधि यद्यपि ना है, इसका संधि विच्छेद आप याद रखिएगा कि यद्यपि का फ्रेंड्स जो होगा यदि धन अपि होगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीसवां नंबर का सवाल देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न बता रहे हैं ये आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है और इसी प्रकार के बहुविकल्पी प्रश्न ही आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है। इससे देख के आप इसी प्रकार के सभी प्रश्नों का आप रिवीजन कर लीजिएगा। देखिए फल शब्द की प्रथम विभक्ति का द्विवचन रूप क्या होगा, आपको बताना है जो फल है उसका प्रथम विभक्ति में द्विवचन बताना है। देखिए ऑप्शन है फले होगा, फलानी होगा, फला फलाभ्याम होगा या फले हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा कि फल शब्द की प्रथम विभक्ति द्विवचन रूप में आता है फले, ठीक है। ये संस्कृत का है फ्रेंड्स क्वेश्चन, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स आपका बीसवां नंबर का सवाल कि नदी शब्द का चतुर्थी विभक्ति बहुवचन रूप है। ऑप्शन है नदीभ्या, नद्दो, नद्द, नदीम। तो फ्रेंड्स जो नदी है उसका चतुर्थी विभक्ति में बहुवचन रूप बताना है, इसका सही जवाब फ्रेंड्स आपका होगा नदीभ्य होगा। क्या होगा, नदीभ्य। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुविकल्पी प्रश्न कराए हैं, जिसमें व्याकरण से संबंधित सभी प्रश्न और संस्कृत से संबंधित सभी सवाल हिंदी के लिए गए थे। फ्रेंड्स इसी प्रकार से सभी चैप्टर का और मिक्स क्वेश्चन आप कराते रहेंगे, जो आपके प्रीवियस ईयर में प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। और 2024 के लिए कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी रहेगा, जो आपके 2024 में सेम टू सेम प्रश्न जो कराएंगे वही प्रश्न आएगा। तो फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।